मोहम्मद रख्फी की चाहत का जुनून ये बेटरूम है या रख्फी का मंदिर भारत के संगीत चमकते सितारे मोहम्मद रख्फी ने आज ही के दिन दुनिया को अलविदा कहा था रफी साहब एक ऐसे गायक थे जिनके बिना आज भी संगीत की दुनिया अधुरी मानी जाती है मोहम्मद रफी एक ऐसा नाम है जिसे शायरद ही कोई नग जानता हो कई दशकों तक उन्होंने बेहतरीन फिल्मी और गेर फिल्मी गाने गाये अहमदाबाद में उनके एक चाहने वाले उमेश मखीजा ने उन्हें भगवान का दर्जा दे दिया है उमेश अपने घर में ना सिर्फ रफी साहब के लिए एक पूरा कमरा बनाया है बलकि उनका मंदिर भी बनाया है कपड़े का व्यपार करने वाले मखीजा रफी साहब को भगवान की तरह मानते हैं उनके दिवानिपन के हद यह है कि अपने मकान का एक कमरा उन्होंने रफी के नाम पर रखा है इस कमरे का दर्जा मंदिर का है और यहां पर हर चीज पर रफी साहब का नाम है इस कमरे में एक घड़ी भी रखी गई है उस घड़ी की आस बात ये है कि ये घड़ी दस बच कर 29 मिनट पर रुकी हुई है ये वो वक्त था जब 31 जुलाई 1980 में रफी साहब ने अंतिम सांस ली थी कमरे में रफी साहब की यादें सहेचती हुई 55 तस्वीरें लगाई गई है 55 तस्वीरें इसलिए क्योंकि रफी साहब की उम्र 55 साल की थी कमरे के बेड पर बिछाई चादर पर रख़ी के गाने नगमों को प्रिंद किया गया है इसी बेड पर दो तकियों पर रख़ी साहब के जन्म और मौत की तारीख लिखी हुई है चादर पर रख़ी के गाने नगमों को प्रिंद किया गया है उनके मंदिर में रफी साहब की कब्र की मिटी और रफी साहब जिन चीजों का इस्तमाल किया करते थे वो सभी असल चीजें रफी साहब के परिवार वालों ने उमेश मखीजा को दी है रफी साहब का चश्मा उमेश मखीजा का कहना है कि रख्फी साहब को वो पहले से इतना नहीं चाहते थे लेकिन पहली बार जब उनका गाना सुना था तब पता नहीं क्या हुआ था मैं बस रख्फी साहब की ओर खिचता चला गया आज उमेश मखीजा के पास रखफी साहब के चार हजार से ज्यादा गानों का संग्राले है यही नहीं उमेश मखीजा को लोग रखफी साहब के भक्त के तोर पर जानते हैं जो भी किताब रफी साहब के जीवन पर लिखी जाती है उसे उमेश मखीजा के जरिय बनाए गए रफी साहब के कमरे में पहले रखा जाता है। ज्यादा गीतों का भंडार हैं। इन में कुछ गाने तो ऐसे हैं जिनका और कहीं मिलना बहुत मुश्किल है। ये गाने हिंदी, पंजाबी, सिंधी, गुजराती और देश की अन्यव भशाओं में हैं। यहां तक कि दो गीत तो अंग्रेजी में भी गाय हुए हैं। रफी स रफी साहब को चहता है वो यहां पर आकर रफी साहब के गानों का लुपित उठा सकता है। रफी साहब के चाहने वाले यहां दूर-दूर से आते हैं। रफी साहब के ही एक गाने के लफ़ जहां लिखे हैं। मेह की मेह की फिजाही ये कहती है तो कहीं आस-पास है दोस्त ये लखज और यही रुह इस कमरे में जिन्दा लगती है